कि यूट्यूब चैनल में मैं डॉक्र आशु दोस्ता आपका सागत करता हूं आज का टॉपिक है वह हैं जो ने सब्सक्राइब होते हैं यह पीछे से साइन ही होते हैं विना रिंगल्स के होते हैं तो अच्छे दीते हैं एजिंग के साथ में यहां की स्कीन की थीनिंग हो जाती है नीचे से जो फैट होती है वह चली जाती है स्कीन विदाउट सपोर्ट होने की वज़े से काफी सारी इंकल्स उसमें दिखती रहती हैं तो हैंड रिजनेशन के लिए आपके पास सजिकल ऑप्षन है फैट अच्छा है लेकिन अगर आप एजिंग के साथ सर्जरी में नहीं जाना चाते हैं नॉन सर्जिकल आपके उपाई करके आपके हैंड का रिजनेशन कराना चाते हैं तो फीलर्स भी बहुत ही अच्छा ऑप्षन है हाई लूरोनिक फीलर्स आप जैसे जानते हैं वह काफी अच्छा और यंग दिख सकता है तो नॉन सर्जिकली भी आप हैंड रिजनेशन करा सकते हैं तो आपके एजिंग हैंड के लिए अगर आपको कोई भी इंक्वाईरी है या तो सर्जिकल या नॉन सर्जिकल दोनों ही पॉसिबलीटी हमारे एलिगंस क्लिनिक में आपक के लिए प्रण दनिवाई